गीत में लेकर उसका नाम, उसे कैसे कर दूं बदनाम, रात भर कर न सका राम, देखकर जिसकी छविय अभिराम ये इश्वर के द्वारा की कृपा है, जो अपने आप होती है देखिए अगर मैं कहूं तो प्रतिक मुनों से जन्मजात कभी होता है उन्होंने कारता कि आत्मा के सौंदर का शब्त रूप है काव्य, मानव होना भाग्य है कभी होना सौ भाग्य फिर कहा विदुर को इंगित कर काका विचलिट से लगते हो, जा चुका रात्र का प्रथम प्रहर, फिर किस्चंता में जगते हो, तो विदुर नम रहो बोल उठे, आतंकित सा मेरा मन है, अब युद्ध महा भारत होगा, ये कैसा मेरा जीवर है कि अची कतर थे अची कर बंगते हैं। नम व Guild मेरी चाहत भरी निगाहों से प्यार ही प्यार चान लेको लेकर आएंगे हमारे साथ होंगे उने कुछ लिए कुछ आइंगे हमेरे साथ हुपस्थित हैं श्रीमान प्रवीन कुमार पंडे जी बहुत स्वागत आपका और दूसरे आतिति हैं श्रीमान कुमार कनक जी बहुत आप दोनों फिरोज़ाबाद के बहुत बड़े हस्ताक्षर हैं जिसने काव्य मंध्चों पर अपनी अनूठी प्रस्तुतियां देकर फिरोज़ाबाद का नाम पूरे हिंदुस्तान में रोशन किया है प्रभीन पांडे बहुत अच्छे मंध्च के कवी हैं जो कि इन ऩुद इंदुस्तान के तमाम बड़े-बड़े मंचों पर अपनी परस्तुती देते हैं और देते रहेंगे और श्रीमान कृष्ण कुमार कनक जी देखिए दो धारा के कवी और साहित्यकार होते हैं एक जो कनक जी हैं वो बहुत अच्छे साहित्यकार हैं और श्रीमान प्रवीन पा तो सबसे पहले तो आप सभी को आंगल नमवर्ष की हार्दिक्स चुपकामना है अला कि ये हमारा त्योहार नहीं है परन्तों फिर भी चुकि पूरा देश मना रहा है तो उसी सिलसले में आज का ये कारिक्रम आप सब के समक्ष है सबसे पहले परिचे करेंगे हम कि कैसे शुरूआत की आप लोग ने क्योंकि मंच पर आपने पढ़ा आपने पढ़ा आपने पढ़ा सब लोग जानते हैं लेकिन आपका बैक्ग्राउंड नहीं जानते हैं लोग तो आएए वहां से शुरू करते हैं फिर कविताओं की ओर बी जहां गाय और भेंस बना करती थी वहां एक बार में बैठा था और दोपर थी उस समय कुछ उस समय मुझे पता नहीं था को चार पंक्तिया तो मैंने कुछ ऐसा लिखा था कि जिदर भी देखो आलू ही आलू है और इंसान देखो कितना चालू है ऐसे करके कुछ लेकिन उस सम आपने आप होती है करेजी आप में कब कभिता पहली है क्यों आप मैं अगर कभिता की चर्चा करूं तो यह वर्ष उनिस सो चौरानवे के आसपास की चर्चा है लेकिन कभिता के रूप में यह दोजार्नॉमें परिवर्देट हुआ था दोजार नौमें एक यो बोट सब उनिवेस्टी सभराती अग्रावरिश विषय अधी इसमें मिए गया था वहां पर विष्य मेला था यद्दोर स्रॉन्थी विषय पर कविता लिखनी पर वहां मैंने कविता लेखी उस पर मुझे परतंपरोश्कार मिला पहली बार तो वहां से पूरा मेरा परिवर्थित हो कविता को ही मैंने अपना जीवन बना लिया और को मुझे मेरी मुलाकाता आप से हुई और कविता के पहले मित्र है आप मेरे संवभाग मेरे क्या बात वां और स्थकrandра प्शत्रम लिखने क्या बराव कि आद अप बाते हैं जितने अच् October कि आर लिखे oh eu आपकी कु foster यह है कि आप उतना ही खुबसूरती से उसको प्रस्तूत भी करता है अपका किık बहुत अच्छा है आपकी आपकी जो आवाज है उसमें जो बेस है वो काफी अच्छा है और और काफी अच्छा लगता है जब मंच पर आपना पृस्तूति नेते हैं तो जन्मजात कभी स storve Baltimore को Giving up सुद्ध के वाइन कि अमें दो में अग्षा shouldokes a lot जए प्रतिक में जन्मजात कभी मुएं से को का पुद वह को कुछ निखार दें निखार आ जाता है उनको मिदान्ग Hamma है तो मैं हटाई हैं और मेरे बद्याले निए हमारे बीद्ध घड़ा निकलती थी झोटी से बॉलते हैं जा तर्था निंदे एक बालवी थी कहानीया करती थी की जानिया हुआ कर्ती है तो मैठ मेरे जा भी धाष्याथी थी थे लेट थैंसे लेटा था उनिकुल शुर्टा था नी के साथ चाहनी वो जितने भी चुटकुले वो सबस्टा करते थे और वो वो मुझे कविता इवी सुनाय करते थे जिन में एक बखरा जंगल में आया हरी घास लखी जी डल चाया चरने लगा पर इंसे घास बोला शेराय के पास नेडर करू जंगल में सहर राज में समझो अपनी खेर तो वो आज तक याद है तो वो बहुत अची सीख भी थि है और वे रामाइड के चौपाईयां एक मेल के आजू अटे थे जब अबच्पन में अभाता प्रहिं काुछ सम्माला तब से घर में पायार्मोनी बजता हुआ तो पटढ़ा जी बायाय करते थे और गाते भी थे मुझे शुना था और पिता जी गाया करते थैं अभी भी गाते मोई दोनों आव smh Ultra शुप एक तो जो textbook के तायो लिए में दो हरिज्वा लडे मरदानी थिए हमें बुस्क्स पड़ते थे तो उसमें चनिवार यह कारेक्रम बालस बुप दCause तो उसमें हम वो कविता ही गाते थे और वो बुन देले हर वोनों के मूहमने बड़ा अच्छा और लगता था तो वहां से एक तो प्रोप साहन भी मिला और मुटिवेशन मिला जिससी कि आगे जाकर कर पता ही नहीं चला कि कब वो कविता बदर दूसरों की कविता पड़ते प आत्मा के सवंदर का शब रूप है काधिर मानव होना भागय है कभी होना सवभागय तो इश्वर की करपा है कि यह सवभागय हम और आपको मिला है यह बहुत अच्छा इसमान देलाया हम लोग अलिगर गए थे दोनों लोग साथ साथ गए थे और वहां निरजी के कम्रे मे अपनी चारपाई पर जिस पर वह बैट था जिस पर लेट लेटा करते थे उसी पर लेटे लेटे उन्होंने कई सारी कविताय सुनाई और हम लोग उने साक्छात कारून का लेटे रेटे किया था तो वह भी अपने आप में लगभग साथ आठ परस जी पर आपका चित्र मे है कि आप कई चेत्रों में प्रवीन है कई कलाओं में प्रवीन है मैं अक्सर कहा करता हूं जब भी चर्चा होती है कि गौरब जी अध्वतिय प्रतिवाके धनी तो हिंदी का काम हो रहा है विहारी जी की क्रपाश से हम खर पा रहें और आप सोब के साथ बैख पार रहें अ चलिए तो कुछ कविताएं हो जाएं दर्शकों के लिए जी अवस्य चोटा सा सफर है और आपको इस उससे बलाते हैं हम एक मेरा एक बहुत पुराना मुक्तक है कि करोणों जूठ बोले हम और उनको सच्चे लगते हैं मंगर ये प्रीट के धागे हमें क्यों कच्चे लग तो भी ये हमारी है और जिसे कोई नहीं जच्चता उन्हें हम अच्छ रखते हैं तो आए प्रवीन कुमार पांडे जी को स्वागत आपका और अभिनंदन आप आए और अपना कविता पार करें आप बहुत बहुत दन्यवाद गोरव जी आप सभी दर्शकों को अंग्रे जी नववर्ष की सुखकामना है छलिए मैं प्रारम करता हूं आप चार पंकतियां यूँ सुनेगा कि जाहता हूं के जान ले कोई चाहता हूं के जान ले कोई जान चाहे के जान ले कोई चाहता हूं के जान ले कोई जान चाहे के जान ले कोई शीश कब से जुकाए बैठा हूं शीश कब से जुकाए बैठा हूं प्यार का इंते हान ले कोई बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया प्यार का इंते हान ग्रम कुई कोई लाज माँन है चैन का आश मान ले कोई धर्द का पून दान ले कोई वाह चैन का आस्मान ले कोई दर्दаний का पून दान चाहत भरी निगाहों से तखीन के धовор कि पिया चाहत भरी निगाहों से प्यार ही प्यार चाह kita है क्या कि को भ máximo है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया प्यार ही प्यार छान ले को एक उची उडान ले को बहुत सुने का यह मुझे बहुत पसंद है एक हुची उडान ले कोई शांत सागर उफान ले कोई एक उची ओडान ले कोई शांत सागर उपान ले कोई साथ जीने को उम्र छोटी है साथ जीने को उम्र छोटी है साथ मरने की ठान ले कोई और मैं चाहता हूँ एक गीत मैं आप सभी के समख्ष रखूँ साथ सुनेगा देख कर जिसकी छवे अभिराम रात भर कर न सका आराम गीत मैं लेकर उसका नाम उसे कैसे कर दूं बदनाम रात भर कर न सका आराम कि जिसके नैन चपल चित चोर जुल्फ जों सगन गटा घन घोर अधर हैं जैसे चंचल मोर शोर करते हों चारों घनेरी पलकों पर जिसकी घनेरी पलकों पर जिसकी शरद की सुबह बसंती शाम रात भर कर न सका आराम देख कर जिसकी छवे अभिराम कि अधर सरता से बहते भाव रिदय को छूलेने का चाव मधुर सुस्मतियों का अनुभाव सहे जे है उर में सोगाव अभाव में रहकर जिसने अभाव में रहकर जिसने लिया है वक्त सुयम ही थाम रात भर कर न सका आराम देख कर जिसकी छवे अभिराम गीत में लेकर उसका नाम उसे कैसे कर दूँ बद नाम रात भर कर न सका आराम देख कर जिसकी छवे अभिराम लताओं में गुंजित मधुमास जगाए मधुर मिलन की आस सहज नम श्वासों का एहसास भर रहा है मन में विश्वास लताओं में गुंजित मधुमास जगाए मधुर मिलन की प्यास सहज नम श्वासों का एहसास भर रहा है मन में विश्वास आस है बाहों में उसकी आस है बाहों में उसकी मिलेंगे मुझको चारों धाम रात भर कर न सका आराम देख कर जिसकी चवि अभिराम गीत में लेकर उसका नाम उसे कैसे कर दूंबद नाम रात भर कर न सका आराम देखकर जिसकी छवी अभिराम चंद्रमुक जैसे पूनम रात चंद्रमुक जैसे पूनम रात सुलगते से मेरे जजबात बने फिर कुछ ऐसे हालात न रह पाया मुझे को कुछ ग्यार द्रिष्ट से छूकर उसकी देः द्रिष्टी से छूकर उसकी देः हो गया मन मेरा घन शाम रात भर कर न सका आराम देखकर जिसकी छवी अभिराम गीत में लेकर उसका नाम उसे कैसे कर दूं बदनाम रात भर कर न सका आराम देखकर जिसकी छवी अभिराम अघ्या सब्सक्राइबॉट यहां को भी बहुत अच्छा लगा आपने पहुत अच्छा कावी पार्ट पड़ इस रोधाउं को भी बहूत आनंदाया होगा रात बड़ें अचलिए तो करेजी रहाँ आप गीत लिखते थे अच्छा लिकते रहाँ हैं और आपने कई सारी पुस्तकें भी लिखी हैं जिसमें कई पुस्तकें आपकी गीत की भी हैं तो आज क्या प्रत्वत करने वाले हैं मैं आज निश्यत रूप से आपने कहा है एक बात है कि अब प्रभीन पानले जी का इतना सुंदर कंठ हम साब लोगों ने सुना और सुरताव ने उसका आनंद लिया वो कंठ नहीं है मेरे पास महासारदे की करपाशे लेखन ठीक है भाव और शिल्फ की दरश्टी छे मेरी र सेश्ट रचना आपके बीच रखता हूं जी वो मैं आप सबके बीच सुनाता है स्वागत स्वागत आई कि बहुत बहुत धन्यवाद गरव जी आपने कि अपने दर्शकों के समक्ष हमें रचना पार्ट का अवसर दिया आंगल नववर्ष की आप सभी को शुब कामना है मैं सीधे सीधे से आप सबके बीच एक कविता रखता हूं सीर्शक है विदूर की संका विदूर की संका भूमिका केवल इतनी सी है कि महाभारत का युद्ध बिल्कुल तयार है क्रश्ण के बहुत अधिक प्रयाशों के पस्चात भी जब युद्ध तलने के सुने हर युग में बनकर महाप्राण चैतन्य रूपले धनुष्वान या फिर फरसे के पारुस पर करता जो नव्यूग नवनुर्माण हर युग में बनकर महा प्राण, चैतन्य रूपले धनुश्वान, या फिर फरसे के पौरोस पर करता जो नवयुग नव निर्माण, जो मर्यादित जीवन जीकर वैदे ही पति कहलाता है, बन जाता विश्व मोहिनी तव देत्यों का उर्ध दहलाता है, जो महा प्रले का नंदन रुकमिनी रमन, राधा बल्लव, गोपी बल्लव, यसुदा नंदन रुकमिनी रमन, तब दुरियोधन के घर पहुँचे तैयार हो चुका था जव रन, तिल भर भी भूमि समर्पण को राजी नहुआ जब दुरियोधन, आगे की रन विभीसका से कुन्ठित था, स पहार केले के छिलकों पर रहकर, फिर कहा विदुर को रिंगित कर, फिर कहा विदुर को रिंगित कर, काका विचलित से लगते हो, जा चुका रातर का प्रथम प्रहर, फिर किस्चिनता में जगते हो, तो विदुर नम्रहो बूल उठे, आतंकित सा मेरा मन है, अब युद्ध महाभारत होगा, ये कैसा मेरा जीवन है, जिनको पाला था गोदी में उंगलीदे साथ चलाया था, छोटी-छोटी सी मांग हेतु, सारा अकास गिनाया था, अब वही नयन नभके तारे, अपना अस्तित्व मिटा देंगे, इस अबन और अंबरतल को मेघों की नई छटा देंगे, उस समय मरण मेरा होगा, उस समय मरण मेरा होगा, जिस समय प्रले आ जाएगी, भाई-भाई के सोनित से कटार जब प्यास बुझाएगी, दुख भाप गए कुछ ही पल में, फिर कहा विदुर को हे काका, मत करो क्लेश मन में इतना, बस उतना ही जीवन होगा, लिख दिया विधाता ने जितना, उस परमसत्य की सत्ता का सारा जगतो निमित्वर है, हम सब तो उसके चाकर है, हम सब का स्वामी इस्वर है, वह जिससे जितना बोलेगा, उसको उतना करना होगा, वह जिस पल मौत भेज देगा, उस पल सब को मरना होगा, यश अपयश हानी लाब जीवन मरना तय करने वाला वो, निजकर्म हमारे हाथों में फल निर्णय करने वाला वो, उसकी इच्छा के बिना यहाँ, पत्ते की क्या उकात हिले, अंधे के घर रोसनी सदा, आखों को दिन में रात मिले, अंधे के घर रोसनी सदा, अंधे के घर रोसनी सदा, आखों को दिन में रात मिले, तो मत करो अधिक चिन्ता चिन्तन, सब छोड़ो जग के स्वामी पर, मत हर्ष करो बीते कल पर, मत सोक करो आगामी पर, और कृष्ण समझाते हुए, अंतिम पंक्तियों में कहते हैं विदुर जी से, कि मत करो अधिक चिन्ता चिन्तन, सब छोड़ो जग के स्वामी पर, मत हर्ष करो बीते कल पर, मत सोक करो आगामी पर, जो भी हो, अच्छा ही हो, उस ही स्वार से कामना करो, ये जीवन भी तो रण ही है, इस रण का तम सामना करो, बहुत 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 बढ़िया, बहुत बढ़िया कनक जी तो भाई ये थे आपने सुना प्रवीन पांडे को सुना कृष्ण कुमार कनक को सुना आपको आशा है ये अपिसोड पसंद आया होगा और इसमें बहुत कुछ आपको सीखने और जानने को भी मिला होगा तो इस वीडियो को शेयर करके दूसरे बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद कनक जी धन्यवाद पाई